अस्सलाम viewers, my name is Rizwan Cheema, founder and CEO of Makaan Solutions Private Limited. आपका सफ़र प्लॉट से मकान तक। इस वीडियो में आपको Overseas Prime Block C के हवाले से एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँ कि Overseas Prime Block C में इस वक्त डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है by the end of 2021, दिसंबर 2021 में। आज की डेट में अगर देखा जाए तो यहाँ पे डेवलपमेंट के स्टेज पे हो रही है, उसके हवाले से एक्सप्लेन करूँगा। अगर बात करें ओवरसीज़ प्राइम में डेवलपमेंट के स्टेटस की, तो डेवलपमेंट के अलावा यहाँ पे दूसरा जो इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है कि किस साइज़ की प्लॉट्स हैं, किस साइज़ की कटिंग्स हैं यहाँ पे जिसकी डेवलपमेंट हो रही है। तो दो इंपॉर्टेंट बातें मेन, और थर्ड लोकेशन का पॉइंट आता है कि इस Overseas Prime Block की लोकेशन कैसी है। सबसे पहले बात करते हैं जी डेवलपमेंट की। इस वक्त Overseas Prime Block में जो डेवलपमेंट है वो 70-80% मुकम्मल हो चुकी है, यानी कि अर्थ वर्क जितना है मुकम्मल हो चुका है इस पूरे ब्लॉक की, क्योंकि इस एलिवेटेड ब्लॉक था, one of the most elevated block, इस ब्लॉक की जो डेवलपमेंट है अर्थ वर्क के लिहाज से वो मुकम्मल है। और सेकंड आती है कि इसके स्ट्रीट का लेआउट प्लान जो होता है, अभी आप मैं वीडियो में आगे जाके देखेंगे कि प्रॉपरली स्ट्रीट्स की जो स्ट्रीट्स का लेआउट प्लान होता है वो प्रॉपरली बन गया है। अब अगला स्टेप जो आता है वो इसमें नॉमिनल काम है जो होने वाले हैं, वो ये काम है कि नंबर वन के इसका जो स्ट्रीट्स का लेआउट प्लान बना है इस पर एसफाल्ट का काम होना, नंबर टू कि इसी एसफाल्ट के साथ इसके ऊपर प्रॉपरली फिर कारपेटिंग काम होना, नंबर थ्री उसके साथ फुटपाथ का बनना, स्ट्रीट लाइट्स का लगना। उसके अलावा आ जाता है नेक्स्ट काम आ जाता है कि इसके अंदर जो बाकी ब्लॉक के सेवरेज और बाकी जो निज़ाम है चीज़ों का डेवलपमेंट के लिहाज से उनका मुकम्मल होना। तो for the time being Overseas Prime Block C में जो इनिशियल जब सबसे मुश्किल काम होता है वो होता है अर्थवर्क का। तो अर्थवर्क का काम जो है वो इस वक्त प्रॉपरली अपनी फिनिशिंग स्टेज पे है। मोस्ट प्रोबेबली एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आप अगले छः महीने के अंदर अंदर यहाँ पे Overseas Prime Block में सोसाइटी मेम्बरान को पोजीशन ऑफर करने की पोजीशन में आ जाएगी। बट मेरा नहीं ख्याल कि यहाँ पर पोजीशन ऑफर किया जाएगा। जो मेम्बरान रिक्वेस्ट बेस्ड पोजीशन लेना चाहेंगे उनको पोजीशन यहाँ पे मिल जाएगा। वैसे ओवरऑल ब्लॉक में पोजीशन जो है उसकी अनाउंसमेंट जो है सितंबर 2022 के बाद की जाएगी, क्योंकि कंपनी के चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर मलिक असलम साहब ऑलरेडी कह चुके हैं कि हम पहले ओवरसीज़ सेंट्रल का पोजीशन ऑफर करेंगे, उसके बाद फिर ओवरसीज़ प्राइम का। तो ये मैंने पूरी जो सीरीज़ है, क्योंकि मैंने ढाई महीने पहले एक सीरीज़ बनाई थी, तो बहुत सारे मेम्बरान बार बार कॉल कर रहे थे कि हमारी ओवरसीज़ प्राइम में इन्वेस्टमेंट है तो आप उसकी वीडियोस बनाएं जिसमें देखना चाहते हैं कि इस वक्त उनकी इन्वेस्टमेंट कहाँ स्टैंड करती है। तो जो स्ट्रीट्स हैं उनका प्रॉपर लेआउट प्लान बन चुका है। स्ट्रीट्स के अलावा इनकी अभी अभी आगे जब काम होगा तो उसके बारे में एक्सप्लेन कर दूंगा। अब आता है जी इसमें किस साइज़ की कटिंग के प्लॉट्स हैं। इसमें जो सारे के सारे प्लॉट्स हैं, तमाम के तमाम प्लॉट्स ट्वेल्व मरला के हैं, जिनका साइज़ बनता है फोर्टी बाई सिक्सटी एट। अगर स्क्वायर यार्ड्स में बात करें तो थ्री हंड्रेड स्क्वायर यार्ड का प्लॉट है Overseas Prime Block C में। थ्री हंड्रेड स्क्वायर यार्ड के जितने प्लॉट्स हैं और कुछ plots corner plot with extra land हैं, वो ज़ाहिर सी बात है कि मेंबर्स एक्स्ट्रा चार्जेस पे करके वो प्लॉट भी ले सकते हैं। तो जिन मेम्बरान ने फोर्टी परसेंट डाउन पेमेंट के साथ यहाँ पे ऑलरेडी लोकेशन चूजिंग की थी उन मेम्बरान को काफ़ी बड़ा बेनिफिट है। और इसके अलावा जिन मेम्बरान ने यहाँ पे सिंपली बुकिंग भी करवाई थी और उनका ब्लॉक सी में बैलेट हो जाता है प्लॉट, तो उनके लिए बहुत बड़ा बेनिफिट है, क्योंकि इसकी एलिवेशन ब्लॉक की ओवरऑल बहुत अच्छी है। अगर Overseas Prime Block F के अलावा सेकंड अच्छी एलिवेशन काउंट की जाए तो ब्लॉक ई और ब्लॉक सी की आती है। इवन के कुछ पार्ट्स ऐसे हैं जहाँ पे सी ब्लॉक की एलिवेशन ई ब्लॉक से भी अच्छी है। But any case better late than never, जिन मेम्बरान की बैलेटिंग में यहाँ पे प्लॉट निकलता है या वो बैलेटिंग से पहले अपनी ड्यू इंस्टॉलमेंट क्लियर करते हैं और बैलेटिंग से पहले लोकेशन चूजिंग पे जाते हैं तो उनके लिए बहुत बड़ा बेनिफिट साबित होगा। अगर हम बात करें थर्ड पॉइंट की Overseas Prime Block की लोकेशन की, ब्लॉक सी की लोकेशन की, तो लोकेशन वाइज भी काफ़ी प्राइम है क्योंकि इसका दोनों गेट्स एक्सेस है, जो ओवरसीज़ प्राइम गेट वन और gate two, access road one, access road two दोनों के सेंटर में वाक़ है। तो कोई भी इंडिविजुअल जो ओवरसीज़ सेंट्रल में ओवरसीज़ ईस्ट में जाना चाहता है उसके लिए भी ईजी एक्सेस है क्योंकि गेट के बिल्कुल लेफ्ट साइड पे ही ब्लॉक वाक़ है। और जो इंडिविजुअल्स डायरेक्टली Executive Block में जाना चाहते हैं तो उसके बिल्कुल राइट साइड पे जी ब्लॉक और ई ब्लॉक क्रॉस करने के बाद राइट साइड पे ये ब्लॉक आता है। तो Overseas Prime Block C के डेवलपमेंट का स्टेटस ये है कि स्ट्रीट्स का जो काम है आप वीडियो में सारा कुछ खुद देख सकते हैं। तो ये ओवरऑल इस ब्लॉक के हवाले से डिटेल्स थी। So this was it from today. अगर आपको smart city में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए हो तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan Solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।